आज मंदिरों में उत्सम हो रहे हैं, स्वच्छता अभ्यान चलाए जा रहे हैं, पुरा देश आज दिपावली मना रहा है, आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है, कल मैस्री राम के आशिरवाद से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था, जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे, वो एक पल था, जिसने काल चक्र को बदला था, उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा इबिनम्म प्रयास था, वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की, वहाँ मेरे भीतर, एक विस्वास जगा, की जैसे, उस समय काल चक्र बदला था, उसी तरह, अब काल चक्र फिर बदलेगा, और शुब दिशा में बढ़ेगा, अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान, मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया, जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थे, चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो, करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो, आंद्र प्रदेश में लेपाक्षी हो, स्री रंगम मैं रंगनाथ स्वामी मंदीर हो, रामेश्वरम में, स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो, या फिर धनुष्कोडी, मेरा सवभाग है, कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ, मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला, सांगर से सर्यू तक हर जगर, राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है, प्रभु राम तो भारती आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है, राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है, हम भारत में कहीं भी, किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे, तो इस एकत्व की अनुभूती होगी, और यही भाव सब जगह मिलेगा, इससे उत्कुष्ट, इससे अधीक, देश को समायोजीत करने वाला सुत्र, और क्या हो सकता है, मेरे प्यारे देश वास्यों, मुझे देश के कोने कोने में, अलग-अलग भाशों में, रामायन सुनने का अउसर मिला है, लेकिन विशेष कर, पिछले ग्यारा दिनों में, रामायन अलग-अलग भाशा में, अलग राज्यों से, मुझे विशेष रुप से सुनने का मौका मिला, राम को परिभाशिद करते हुए, रुश्यों ने कहा है, रमंते यश्मिन, हिती रामह, हर्थात, जिसमें रम जाए, वही राम है, राम, लोक की इस मृतियों में, परवसे लेकर परंपराओं में, सर्वत्र समाय हुए है, हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है,